हाय फ्रेंड्स, आज आप सबको Nutmeg के कुछ उपाय बताने जा रही हूँ, Jayfal के कुछ उपाय, और काफ़ी कारगर है। हम सब देख चुके हैं कि जब हम बे लीफ टेक्निक करते हैं, राइट, हमारी विशेस में हो, फिर चाहे मनी अट्रैक्ट करने में हो, बे लीफ हो या फिर सिनेमन स्टिक हो, दालचीनी की डंडियाँ हो, उन सबने काफ़ी हेल्प किया है। ओके, काफ़ी सारी चीज़ें हमने MANIFEST की है। इसी तरह से Jayfal भी बहुत गुणकारी है और इसके काफ़ी सारे उपाय हैं। तो Jayfal, मैंने पहले भी बोला है कि हमारे जितने भी गरम मसाले हैं, राइट, उनकी काफ़ी सारी मेडिसिनल वैल्यूज़ भी हैं, साथ में उनकी जो खुशबू है बहुत सारी चीज़ों को MANIFEST करने में हमारी हेल्प करती है, क्योंकि एनर्जी एब्जॉर्बर्स होते हैं, ये एनर्जी को अट्रैक्ट कर पाते हैं इनकी खुशबू। इसीलिए आज की इस कैटेगरी में Nutmeg को शामिल करते हैं, Jayfal को शामिल करते हैं। Jayfal का सबसे पहला उपाय या सबसे पहली रेमेडी अगर कुछ है तो वो है कि अगर आप एक Jayfal सोमवार को जाकर के शंकर जी के मंदिर में या फिर किसी भी दिन जाके शंकर जी के मंदिर में अपनी मनोकामना के साथ चढ़ाना शुरू करते हो तो होता क्या है, Jayfal को चढ़ाने से मन की शांति मिलती है। ओके, और क्या होता है, हम जिस काम में हमें बड़ी सारी अड़चने आ रही हैं वो ब्लॉकेजेस रिमूव होने शुरू होते हैं। तो अगर मन शांत होगा, ब्लॉकेजेस रिमूव होगा, तो डेफिनेटली आपकी विशेज़ भी MANIFEST होंगी। तो आप किसी भी दिन सुबह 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 के टाइम पे ही होगा, ये ध्यान रखिएगा, शाम को नहीं होगा। तो इसके लिए कोई भी आप दूसरा मुझसे ऑप्शन मत पूछना कि हम सुबह नहीं कर सकते तो शाम को कर सकते हैं, दोपहर को कर सकते हैं, नहीं, सुबह भी 11 बजे से पहले पहले का टाइम होता है, ठीक है। एक Jayfal आप लेके जाएं, Jayfal को गंगा जल से या फिर पानी से धो लें और इसके बाद शंकर जी के शिवलिंग पर उसको चढ़ाएं अपने मन की इच्छा के साथ, ठीक है। इसको चढ़ाने के बाद आप देखोगे लाइफ में धीरे धीरे आपको काफ़ी ज़्यादा तसल्ली, सब्र आएगा, मन में शांति आएगी, और ये सब्र होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। पहला ये, और आपकी विशेज़ के लिए आप प्रे भी कर सकते हो, वहाँ पे प्रार्थना में शक्ति होती है, हम हमेशा जानते हैं। तो ये तो सबसे पहला। दूसरा, जब लगे कि हमारे घर का माहौल काफ़ी अशांत हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव वाइब चल रहा है घर में, या अच्छा नहीं है, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं आपस में मेंबर्स में, एक Jayfal आप अपने घर में, घर के मंदिर में, देवी देवताओं के सामने कहीं पे भी मंदिर में एक जगह रख दीजिए, ठीक है। नाउ ये पिंक सॉल्ट लैम्प आप लोगों ने सुना होगा कि हम रखते हैं पिंक सॉल्ट लैम्प, घर के वाइब्स को प्योरीफाई करता रहता है, नेगेटिव एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है। उसी तरह से ये छोटा सा Jayfal का टुकड़ा आपके घर के वाइब्स को प्योरीफाई करता है और पॉजिटिव करता है। तो इसको मंदिर में रखिए ताकि नेगेटिविटी एलिमिनेट हो, एक पॉजिटिविटी बिल्ड हो घर में। और यस, अगर पॉजिटिव वातावरण रहेगा तो सब चीज़ें MANIFEST होंगी, सब चीज़ें अच्छी होती चली जाएंगी। तीसरा, खूबसूरती में, मतलब BEAUTY में ना Jayfal का बहुत बड़ा रोल है जो हम जानते ही नहीं अभी तक। आप सिंपल सा क्या कर सकते हो, शहद लोगे, हनी, जैसा कि गॉडेस हेकाटे के रिचुअल में हमने देखा है हनी ने क्या मैजिक किया है BEAUTY में, राइट। हनी में आप Nutmeg को, Jayfal को हल्का सा कद्दूकस करेंगे, अगर आप घिसेंगे उसे तो उसका पाउडर निकल जाएगा। उस पाउडर को थोड़ा सा, एक चुटकी भर होना चाहिए, ज़्यादा नहीं, एक चुटकी आप शहद में मिलाएं, अच्छे से डिज़ोल्व कर लें, एक चम्मच या दो चम्मच शहद लें, उसमें मिला करके, और फिर इस शहद को आप अपने चेहरे पे अप्लाई कर सकते हो गॉडेस हेकाटे को याद करते हुए या फिर किसी भी डिवाइन एनर्जी को याद करते हुए, क्योंकि जब हम किसी भी डिवाइन एनर्जी का नाम ले लेते हैं आ, कुछ ऐसे एप्लीकेशंस में, किसी भी Spell में, टेक्निक में, तो अलग ही एनर्जी बिल्ड होती है। एंड येस, अपने BEAUTY को एनहांस कर सकते हो आप एक Jayfal के टुकड़े से, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत से लोगों को रात में नींद नहीं आती है ठीक से, नींद में तकलीफ़ होती है, तो आप क्या कर सकते हो, एक ग्लास दूध लो, उसमें थोड़ा सा Jayfal घिसो, अगेन एक चुटकी बहुत है, घिस के दूध में मिलाओ अच्छे से, अफर्मेशन दो दूध में, हाथ में लो दूध को, इसको अफर्म करो इस चीज़ से कि मुझे बहुत अच्छी नींद आ रही है, ओके, मेरे मन में बहुत शांति है। और नींद से Jayfal का क्या RELATIONSHIP है, वो सिर्फ इतना है कि जैसा कि मैंने बोला, इसमें एक तो ना मेडिसिनल वैल्यूज़ बहुत सारे हैं, इसके काफ़ी सारे आप मिनरल्स एंड विटामिन्स के आप इसके बारे में you know search कर सकते हो, गूगल कर सकते हो, देख सकते हो कि इसमें क्या क्या कंटेंट्स हैं। जब इसको आप कंज्यूम करते हो, लेते हो अपने अंदर, तो आपको एक अलग सी शांति महसूस होती है। जैसा मैंने बोला कि शिवलिंग पे चढ़ाने से भी हमें शांति मिलती है, तो मन अगर शांत होगा तो ऑब्वियसली मस्तिष्क भी शांत होगा। बहुत ज़्यादा सोचेंगे नहीं तो आपको नींद आ ही जाएगी। नींद ना आने की वजह क्या होती है, मन कुछ बहुत हम हमारे दिमाग में काफ़ी सारी चीज़ें चल रही होती हैं, ठीक है, और वो फिर इंसोम्निया का कारण बन जाता है, नींद ना आने का कारण बनता है। तो इसीलिए दूध में आप थोड़ा सा Jayfal रोज़ घिस के मिलाएं, अच्छे से मिला करके हाथ में लें, अफर्मेशन दें, मुझे बहुत अच्छी बहुत गहरी नींद आ रही है, thank you universe. इस तरह से कम से कम तीन बार बोलें और फिर इस दूध को पी जाएं, पिएं, आराम से लेटें, धीरे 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 आपका मन शांत होगा, दिमाग शांत होगा, आपको नींद भी आनी शुरू होगी। ओके, इसके अलावा BEAUTY बता दिया मैंने, ये सब अपनी विशेष के लिए और JOB के लिए बताऊंगी। JOB के लिए Jayfal बहुत बहुत गुणकारी है, I would say कि JOB के लिए बहुत हेल्पफुल है। ओके, कैसे आपको करना क्या है, सिंपल सा, अगर मान लीजिए कल किसी इंटरव्यू के लिए आपको जाना है तो आप क्या करोगे, Jayfal हल्का सा घिसोगे, ओके, घिस के एक पेपर पे आप Jayfal को पेपर पे घिसें आप Jayfal को, जब आप पेपर पे घिसोगे तो उसका पाउडर पेपर पे स्प्रेड हो जाएगा। उस स्प्रेड हुए पेपर पे आप अपने नेम का इनिशियल लिखोगे, ओके, जो भी आपका नाम है उसका एक इनिशियल इंग्लिश लेटर में, सपोज मेरा सुमन तो एस, ओके, ऐसे एक इनिशियल लिखोगे और छोटा सा नंबर 24 अगेन आप ड्राफ्ट करोगे। ये नंबर 24 उसी पेपर पे आप ब्लू कलर के पेन से लिखोगे। सिंपल सा Spell है, बहुत ही सिंपल और बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बता रही हूँ, ध्यान से सुनना। एक पेपर लेके आराम से बैठो, उस पर Jayfal घिसो। घिसने के बाद आप अपने नेम का इनिशियल उस पाउडर पे अपने फिंगर से, किसी और चीज़ से नहीं, फिंगर से आप बना बना दें। ओके, ये इंडेक्स फिंगर राइट हैंड कर लें और इसके बाद फिर ब्लू कलर के पेन से नंबर 24 उस पेपर पे लिख दें। अब प्लैनेट जुपिटर को याद करते हुए सिर्फ इतना सा कि जुपिटर मुझे मेरी ड्रीम JOB मिल जाए बस, या ये जो JOB मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये मैं MANIFEST कर लूँ। मतलब एक प्रेयर जैसा ही आपको कुछ जुपिटर से रिक्वेस्ट करनी है, जुपिटर की वाइब्स लेनी है और इस पेपर को फिर फोल्ड कर देना है। फोल्ड करके इसको अपने पास मोड़ करके अपने पर्स में, वॉलेट में या कहीं सेफ रखें जब तक आपको JOB ना मिल जाए। जब आपको JOB मिल जाएगी आप इस पेपर को मिट्टी में दबा देंगे। ध्यान रखिएगा जलाना नहीं है, मिट्टी में दबाना है। ओके, सो ये सिंपल सा Spell करें और ये वन टाइम एक्टिविटी है। कब करना है किसी भी दिन कर सकते हो। पीरियड्स में कोई रेस्ट्रिक्शन है, पीरियड्स में भी कर सकते हो, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। दिन के किसी भी पहर में आप इसको कर सकते हो। I hope सारी चीज़ें क्लियर हैं यहाँ पे। फर्श पे बैठ के करो या फिर आप टेबल चेयर पे का इस्तेमाल करें और उस पर बैठ के करें, ठीक है। ये हो गया। इसके अलावा एक Jayfal का के टुकड़ों को आप चाहें तो अपने पिलो के नीचे MANIFEST करके रखना शुरू करें अपनी किसी भी WISH के लिए। सपोज एक Jayfal का टुकड़ा हाथ में लो, रोज़ाना अपनी WISH के लिए अफर्मेशन दो इसमें प्रेजेंट टेंस में। सपोज मान लो कि मुझे मेरे पार्टनर की कॉल चाहिए, ओके, सो मुझे मेरे सो एंड सो पर्सन की कॉल आ गई है, thank you so much, thank you universe. पूरे फील एंड ग्रैटिट्यूड के साथ आप इसमें बोलो खुश होकर के, और इस Jayfal को अपने पिलो के नीचे रख के सोना शुरू करो। रोज़ सुबह इसे उठा के सेफ कहीं रख दो। रात में सोने से पहले वापस से अपने हाथ में लो, मुट्ठी में लो, अफर्मेशन दो, पिलो के नीचे रखो, सो जाओ। ओके, सो ये प्रक्रिया तब तक चलती रहनी चाहिए जब तक कि आपकी wishes manifest नहीं हो जाती। नहीं तो अगर काउंट्स में करना है तो 21 दिन करो। ओके, अगर 21 दिन के बाद आपको लगता है कि यार RELATIONSHIP में थोड़ा बेहतर हो रहा है तो इसको 40 डेज कंटिन्यू करिए, ठीक है। सो ये छोटे छोटे उपाय Jayfal के प्लीज़ शुरू करो, किसी भी दिन से शुरू कर सकते हो, काफ़ी अच्छा है। और शिवलिंग पे तो Jayfal चढ़ाना शुरू करो आप लोग। मन की शांति बहुत ज़रूरी है आज के डेट में, क्योंकि मन में इतना उथल पुथल मचा हुआ है सबके कि आ, हम टेक्निक्स कर रहे होते हैं, विशेष भी पता है, लेकिन एक्स्ट्रा और ओवर थिंकिंग कर करके कर करके उन विशेष को MANIFEST ना होने देने में हमारा ही सबसे बड़ा मेजर रोल हो जाता है। Okay, so that's all, thank you so much and God bless you.